होलिक तोहार की नारी बताओं आपको मानोगे अगर बता देंगे तो नहीं मानोगे न यह सही है मैं आपको बताना चाहती हूँ आपके बजल में हर्दोई जिला जानते हो हर्दोई हर्दोई जिला के राजा थे हिर्डा कस्प हर्दोई जिला के राजा थे हिर्डा कस्प वो को बिरादरी के थे वह अंसूची जाती के थे हमारे आपके बिरादरी के थे अंसूची जाती के थे हड़ा कस्प और राजा हुआ करते थे उनके राज में गरीब कमजोर गरीब हुथाई नहीं सभी लोग बराबरी में रहा करते थे और कुछ सरागती यही प्रहमर समाज के लोग उनके राज में पनपने नहीं पाते थे वो हिलने नहीं पाते थे इनको लगा कि साजिस के तहर हिल्डा कस्षक को कैसे प्रास्ट किया जाए लेकिन वो राजा था हिर्डा कस्व राजा थे हमारे आपकी विरादरी के थे उनको प्रास्ट करने के लिए ब्रह्मणों ने बहुत बड़ी छल करी और छल के साथ क्या किया कि हिर्डा कस्व पएक ही लड़का था पहलार और पहलार को उन्होंने फोड लिया ब्रह्मणों ने फोड दिया अपने छोट बच्चों के साथ बच्चों को सिखला दिया कि जाओ और इसको अपने साथ में घुमाते रहो तहलाते रहो इसको पढ़ने न देना और इसके बार उसको पुरिया पुकार खिलाना सुरू कर दिया फिर उसको सराब पिलाना सुरू क प्रणित लोग अपने लड़कों के साथ में उसको सराब पिला न सिखला दिया और जब उस सराब पीने लगा तो इतना सराब पीने लगा कि उनके माबाप परिशान हो गए तंग हो गये हिड़ा कस्यप एक ही लड़का था पहला और इतना दरुआ हो गया कि हिड़ा कस्यप उनके माबाप तोनों परेशाल हो गए और परेशाल होकर के कहें कि क्या क्या जाए तब उन्होंने एक सोचा और ये पंडित लोग लड़के चढ़ाते थे जाओ उनके बिटिया को जो उनकी इजट आटलो और उनके उपर हमला करो ये चढ़ाते थे तो दो कि हम्रा कर देता था तो परिवाल कि लो जाते हैं ते हिर्डा कस्व से सिकायत करने के लिए, कि आपका बेटा राजा साहब हमारे परिवार के उपर हमला कर रहा है, लगातार दारू पिकर के गाली गुटाली देता है, जगड़ा करता है, लगाई करता है, हम बहुत परेशान हो गए हैं, किसी तरह के से अपनी हो करके कहा कि मैं राजा हूँ, और मेरी पाक को अगर ही बेटा नहीं मान रहा है, तो उन्होंने अपने राज से उसको बाहर कर दिया, और लाउंस करा दिया कि अब इस लड़के से हमारा कोई लेना देना नहीं है, अब इस बात को लड़का बाहर रहने लगा, जब हमार लोग फिर उसको और पिलाना खिलाना सुरू कर दिया, तो फिर ही हो गया, और खुब पिलाना खिलाना सुरू कर लिया, और जब खुब पिलाना करके उसको और ज़्यादा पांगल कर दिये, तो हिर्ड़का बाहर ही रहता था, और उसी समय हिर्ड़का की बहन होलिका हुलिका की शाधी होने वाले साधी कर दिया नहीं कि बराथ आईगी तो बरात आने के पहले हुलिका अपने भावी से कहा कि बावी हमारे एक्के भतिजा है और चोटे से हम उसको बहुत प्यार करते थे और कल हमारी साधी होगी भावी हम चले जाएंगे और दुनिया के लोग हमारी साधी में खाएंगे दुनिया के पकवान बन रहा है लोग खाएंगे हमारा भतीजा बिना खाए रहेगा तो भावी ऐसा करो कि खाना बना करके और बांदो भाईया के चु ये को प्यार होता ही है तो मा की ममता मा ने कहा सही है ले जाओ मा ने खाना बनाया और हिर्णा कश्व की पत्रे ने खाना बना करके और हुलिका को दिया और हुलिका बड़ी प्यान से गई भाईया की हिर्णा कश्व के चोरी-चोरी चोरी से गई और खाना देने के लिए जब वहां पूछने लगी किसी कोई मिलता था पूछते थी कि पहलाद को कहीं देखा है तो वहीं ब्रहवर फिर आगे मिल गए उन्होंने का हाँ तो उनकी बहन होलिका वह भाई के पास फिर जाती है यहां गेखियर करके इबराह्मनों ने उनकी इजद लूट लिया उनकी जब इजद लूट लिया उनकी और वो खुम से लख़पत थी तु इन लोगों ने फिर सोचा कि इजद भी लोटा खुम से लख़पत भख़ है ऐसी जितमे की जब राजे को पतफą रेगा तो फूक दिया फूलका जलके राख हो गई मर गई और सुबह जब हुआ तो हुलका की ब्राता नी थी अब फूलका घर में है नहीं हिर्ला कश्ब राठा की पतनी भी परिसान हुई कहन कि अर्य राठ के गई थी खाना देने काफी देर पहले दिरहीं हिर्ला कस्षब से बताती है अपने पती को कि खुलका गई थी खाना देने अपने भातीजे को पहलाक को पताने कहां रह गई तो वो कहते हैं कहा हैं ने का कुछ पता नहीं चलना है तब राजा सभाव ने अपने खुपिया और पता करने के लिए तो बहुत ढूरे नहीं पाए वो तो जलके राख हो गई तो जो सरागती लोग थे कुछ लोग जो गाओं के लोग थे जो देखा था चुपए-चुपए से खेल जो पहला के साथ होता था तो राजा ने राजा के खुपिया से उन लोगों ने बताया और जब बताया तो उन लोगों को पकड़ लिया और पकड़ने के बाद कि उसने पूछा कैसे घटना क्या हुई तो उन लोगों ने बताया कि ऐसे पहला को खाना देने गई थी और हम बहका के ले गए उनके साथ इजत के साथ खिलवार किया और फला खेत में गाउं के किनारे उसको बने कंदा लक्री से फूप दिया तो राजा को आकरोश आया और राजा को जब आकरोश आया तो राजा ने उन पांचों लोगों को अपनी तलवार की नोग से तलवार की नोग से उसको चीर दिया मात पर चीर दिया और चीर करके गधा पे बैठा करके मुँपे काली पोट करके और गउँ में पूरा गउँ हो आया और सारे लोग कहेंगए अबीर है अबीर मतलब इसमें बीरता नहीं एक कायर को अबीर लगाते हैं तब उसका नाम पड़ा अबीर और तभी से लोगों ने कीचर से मिट्टी से जिधर लो जाता था लड़के खुब मारते थी कीचर फेकते थे इसके बाद इधर इनकी मां अनकी बहन गाउं के पड़ुसी सुभा भोर जपता चलता है तो महिलाएं सब जाती है धूर का पूतारे खक्ति महिलाएं गाती है नविजाती है पानी लेकर करके और घाती है कि होली माता अदोरे हमार हमोली खेना यह नहीं वह गाती नहीं को टोटी हैं दूरती एक जाने के बाद समाज के लोग भी कठा हुटे हैं और एक समाज को कठा करते ही कि हमारे समाथ तो तो हर बना दिया और तो हर बना करके हमारे लोग पढ़े साउख से होली खेलते हैं हमारी माँ बहन की हत्या हो हमारे माँ बहन की इजत लूटी गई हो हमारे पहन के साथ सोशल हुआ हो और इधा लोग खुसे में गुज्या रंग खेलते तेवहार मनते हैं तुम्हारी हार तेवहार के मतलब तुम्हारी हार ये तेवहार हमारे लिए नहीं है इसलिए भायू बहनो हमको ये होली का तेवहार नहीं मनाना चाहिए लेकिन हमारी लोग मानेंगे नहीं हम कितना भी प संद्गुरु रविदास की हत्या हुई है अप उनके खंदान के हो उनके परिवार के हो बिरादरी के हो नाज है नहीं जांते हो संद्गुरु रविदास की करते हो संद्गुर्य रविदास अपने समात को जगाने का काम कर रहे थे और उस समय धोके से संद्ग हुआ संत्ग में संद्गुरु रविदास जीत गए जीत करके वापस लोट के आ रहे थे रास्ते में भोर में इनी में वस्था प्रहमरबादी व्युस्ता की लोगों ने संद्गुरु रविदास की हत्या कर दिया और हत्या करके गाउं के किनारे फेक दिया और फेकने के बाद जब पता चला गाउं के तुबा हुआ पता चला देहुआ कि रविदास गुरू की हत्य हो गई किस ने किया तो फला लोगों ने किया उनके भी उनका भी अत्मानित हुआ और इसके बाद वही लोगों ने तेओहार बना दिया जो भोर में हमारी माबेने गन्ना से और लारा के डंडा से जो रोज सुबेर ठूप बजाती है ना भोर में वो सूसी समय यह उसी समय हुआ था लोग दस सहरा मनाते हैं दस सहरा दस घॉ Caesar कोन है वर दस लोगों को माले ते और दस को माल करके राजा बन गया उसको लोग सहरा मनाते हैं का पीता अतिवार्य गोनंगो नियुकणा कि दाधिक लगाम कोमारे महापर्युश बाबा साम नियुक्तSen बिच करजीं नहें होते सोनाएि variety जो मुझल्मान जो नोक कर रहे हैं यह किस के बदोलत कर रहे हैं यह हमारे आपके बदोलत नहीं है दाक्टर विंजर heeft कर जी कर रहे हैं आज कोरी चमार पासी खत्टी को मुसल्मान से रणाया जाए।